Hi friends, welcome to my YouTube channel DeepaNLalwani and welcome to my mom's kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं गुजराती recipe Undhiyu. इस मकर संक्रांति या उत्तरायण के त्यौहार पर हम बना रहे हैं ઊંધિયું। ઊંધિયું में जो सब्जियां पड़ती हैं वो जनरली विंटर टाइम में मिलती हैं। ઊંધિયું में सीजनल सब्जियां पड़ती हैं, तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए होंगे 100 ग्राम सुरती पापड़ी, 100 ग्राम वालोर, 100 ग्राम तुवेर, हरा चना, गवार, सूरन, पर्पल सूरन, छोटे आलू, छोटे बैंगन, बड़े बैंगन, शक्करकंदी, कच्चा केला, हरा लहसुन, हरा धनिया, मेथी, मिर्च, अदरक, टमाटर। recipe शुरू करते हैं। मुठिया बना रहे हैं। एक बोल में 100 ग्राम बेसन ले लिया, 2 बड़े चम्मच गेहूं का आटा ले लिया। इसमें एक चौथाई चम्मच अजवाइन डालेंगे। मसालों में 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच चीनी, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच अदरक का पेस्ट, 100 ग्राम मेथी के पत्ते, फेन्यूग्रीक लीव्स, 2 चम्मच तेल डालेंगे। एक प्लेट को तेल से ग्रीस कर देंगे और यहाँ पे मुठिया बनाने के लिए हम आटा गूंद लेंगे। आटे में थोड़ी दही डालेंगे। अगर ज़रूरत पड़े तो हम थोड़ा पानी लेंगे। आटा बना लिया। अब हम इसमें से मुठिया बना लेंगे। आप चाहें तो छोटे-छोटे बॉल्स भी बना सकते हैं। थोड़ा सा पोर्शन लेके उसको हम प्रेस करेंगे और मुठिया बना लेंगे। इसे हम ઊંધિયું recipe में डालने वाले हैं। करीबन हम 8 से 10 मुठिया के बॉल्स बना रहे हैं। इसे फ्राई कर लेते हैं। कढ़ाई को गैस पर रख दिया, तेल गरम कर दिया। इसमें हम एक एक करके मुठिया डालेंगे और इसे हल्का सुनहरा होने तक फ्राई करेंगे।
मुठिया का जो फ्लेवर है वो इस तेल में आ जाएगा, इसलिए हम ये तेल पूरी सब्जी में यूज़ करेंगे। मुठिया बनकर रेडी है। चलिए इसे एक प्लेट में डाल देते हैं। सब्जियों में मसाला फिल करने के लिए हम मसाला बना रहे हैं। हमने एक बोल में 50 ग्राम हरी लहसुन ले ली, 100 ग्राम हरा धनिया ले लिया, 100 ग्राम डेसिकेटेड कोकोनट, नारियल का बुरादा, इसमें फ्रेश कोकोनट यूज़ होता है, एक चम्मच नमक, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन इस रेसिपी में बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तीन हरी मिर्च। इसे एक अच्छा सा मिक्स देंगे। सब्जियों में हम छोटा बैंगन ले लेंगे और उसकी डंठल निकाल देंगे। बीच में से कट देंगे और इसमें मसाला फिल कर देंगे। फिर हम छोटे आलू ले लेंगे, उसको बीच में से कट लगाएंगे। और मसाला भर देंगे। इसी तरह सभी सब्जियों में हम मसाला भर देंगे। फिर थोड़ा सा पोर्शन हम अलग कर देंगे मसाले का। इसे हम सब्जी के ऊपर डालेंगे। अब मसाले में सूरती पापड़ी, वालोर पापड़ी ऐड करेंगे। तुवेर, हरे मटर, हरा चना, गवार सब इसे मसाले में मिक्स करेंगे। थोड़े से दाने रख देंगे। इसे हम सब्जी के ऊपर डालेंगे। एक अच्छा सा मिक्स देंगे। और इसे करीबन आधे घंटे के लिए साइड करके रख देंगे। इसमें हमने हरा चना और गवार डाली।
करीबन आधा घंटा होने के बाद एक कुकर को गैस पर रखेंगे। उसमें हम दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। हमने वही तेल यूज़ किया जो मुठिया बनाने के लिए यूज़ किया था। इससे सब्ज़ी में फ्लेवर आएगा। इसमें एक चौथाई चम्मच अजवाइन डाली। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे। जैसे ही हींग फ्राई होती है, हम इसमें सब्ज़ियाँ डाल देंगे। इसमें हम सूरती पापड़ी, वालोर पापड़ी, सूरती पापड़ी के दाने, वालोर पापड़ी के दाने, मटर, हरा चना, गवार, सबको हमने मसाले में मिक्स करके रखा था। इसे हम भून लेंगे, अच्छे से भून लेंगे। करीबन दो से तीन मिनट तक भूनेंगे। अब हम इसमें कुछ मसाले डाल देंगे। मसालों में हम इसमें आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम एक एक करके कटी हुई सब्जियां डालेंगे। इसमें हम सबसे पहले सूरन, पर्पल सूरन, इसे हम गुजराती में रतालू भी बोलते हैं। फिर इसमें शक्करकंदी, कच्चा केला, उसको डाल देंगे। इसे हमने बड़े पीसेस में कट करके रखा है। अब हम इसमें आलू रखेंगे जिसमें हमने मसाला भर के रखा था। ઊંધિયું बनाने में कम टाइम लगे इसलिए हम कुकर यूज़ कर रहे हैं। इस सब्ज़ी को धीमी आंच पर पकाते हैं। इसमें हम बड़े हुए बैंगन डाल रहे हैं। इस सब्ज़ी को बनने में काफ़ी टाइम लगता है। इसमें हम कटे हुए बैंगन भी डाल देंगे। इसमें काफ़ी सीज़न की सारी सब्जियां आ जाती हैं। अगर आप इसमें चाहें तो आप गाजर भी डाल सकते हैं। इसमें हम बाकी बचे हुए दाने डाल देंगे।
सूरती पापड़ी के दाने, वालोड़ के दाने, तुवेर के दाने, हरे चने, मटर के दाने। आप इसमें अरबी भी डाल सकते हैं। सभी सब्जियां कुकर में आ गई हैं। अब हम कुकर को दो मिनट ढक के रख देंगे। ढक्कन हटा देते हैं। इसमें वन फोर्थ कप पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है और एक विसल होने तक कुकर को गैस पर रखना है। चलिए रेसिपी को आगे बढ़ाते हैं। एक कढ़ाई में चार बड़े चम्मच तेल गरम करेंगे। उसमें दो चम्मच राई के दाने डालेंगे। राई जब फूट जाए उसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे। जीरे में से आवाज़ आने लगे तब उसमें हम दो तेज पत्ते, एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे, एक बड़ा चम्मच हरा लहसुन। इस रेसिपी में हरा लहसुन और अजवाइन दोनों ही मेन इंग्रेडिएंट है। इस सीज़न में हरा लहसुन इजीली मिल जाता है। अब हम इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और इसे तेल में अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें कटे हुए 500 ग्राम टमाटर, करीबन आधा किलो टमाटर डाल देंगे। इसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे, तिल डाल देंगे, दो चम्मच तिल डाल देंगे, आधा छोटी चम्मच अदरक का पेस्ट, एक चम्मच गरम मसाला, दो चम्मच ऊंधियू मसाला। अगर आपके पास ऊंधियू मसाला अवेलेबल नहीं है तो आप गरम मसाला ही डालें। फिर इसमें हम दो चम्मच शक्कर डाल देंगे और एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे। थोड़े टमाटर सॉफ्ट हो जाएं, इसके बाद हम कुकर में बनी हुई सब्जियां निकाल देंगे और धीरे-धीरे करके सब्जियों को हम कढ़ाई में डाल देंगे। सब्जियों को हम धीमी आंच पर पकाने वाले हैं। इसे हम कढ़ाई में धीमी आंच पर 25 से 30 मिनट तक बनाएंगे। और जो हमने मुठिया बनाकर रखे थे वो भी इस सब्ज़ी में डाल देंगे। टाइम बचाने के लिए हम एक दिन पहले मुठिया बना सकते हैं और सब्जियों को कट कर सकते हैं।
अब हम मुठिया में दो से तीन मुठिया को तोड़ देंगे और सब्ज़ी में डाल देंगे और बाकी बचे हुए मुठिया को भी सब्ज़ी में डाल देंगे, जैसे पूरे मुठिया सब्ज़ी में मिक्स हो जाएँ और एक तरह की सब्ज़ी लगे। मुठिया डालने से सब्ज़ी में अच्छा फ्लेवर आता है। साइड करके जो मसाला रखा था, उसे भी हम सब्जियों के ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे, जैसे और भी फ्लेवर सब्ज़ी में आए। और इसे ढक्कन लगाकर 25 से 30 मिनट तक धीमी आंच तक रख देंगे। करीबन 25 मिनट हो गए हैं। अब सब्जियों को अच्छे से मिक्स करेंगे। इस सब्ज़ी को हम पूड़ी के साथ, चपाती के साथ भी सर्व कर सकते हैं और ऊंधियो और पूड़ी को साथ अकम्पनी करने के लिए हम इसमें आम रस भी रख सकते हैं, या तो सीज़न के तिल गुड़ के लड्डू या तिल गुड़ लाई, श्रीखंड, ये सब भी रख सकते हैं। सब्जियों को ध्यान से घुमाना है। इसमें हम एक चम्मच नमक और ऐड करेंगे। टोटल हमने तीन चम्मच नमक ऐड किया है, पर आप चाहें तो नमक स्वाद अनुसार डालें। फिर हम इसमें थोड़े मिर्च और डालने वाले हैं। किसी किसी को तीखा ऊंधियो खाना पसंद होता है तो वो स्पाइसी बना सकते हैं। तो हम इसमें मिर्च डालेंगे और ऊपर से गरम तेल डाल देंगे। इससे ऊंधियो थोड़ा स्पाइसी बन जाएगा। बाकी बचा हुआ पानी जो कुकर में था वो भी इसमें डाल देंगे। चेक कर लेते हैं सब्जियां गल गई हैं कि नहीं। सब्जियां अच्छे से कुक हो गई हैं। अब हम इसमें करीबन डेढ़ चम्मच तक लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं। ऊपर से गरम तेल डाल देंगे।
अब हम इसमें दो नींबू डालेंगे। इससे थोड़ा खट्टा मीठा फ्लेवर भी आएगा, खट्टा मीठा स्पाइसी। आप भी बनाएं और मुझे बताएं आपको रेसिपी कैसी लगी। और मेरे चैनल DeepaNLalwani को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। Thank you for watching my.